आज का टॉपिक हम आपको बता रहे हैं कि एलस ऑफ ओव्यूल, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है और ज़रा इसके मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट आप ज़रा देखिए। सबसे पहले देखिए स्ट्रक्चरल पार्ट इसका देखिए, ये एलएस जो ओव्यूल मैंने बनाया हुआ है ये आपका orthotrpous Ovule है और याद रखिए एनाट्रोपस ओव्यूल जो होता है वो 80% एंजियोस्पर्म में पाया जाता है। आपकी सुविधा के लिए मैंने इसको orthotrpous बनाया हुआ है क्योंकि ये सीधा है और इसके बाइपोलर स्ट्रक्चर है। इसमें सबसे ऊपर देखिए माइक्रोपाइल आपका है और नीचे आपका जो है वो चलाजल एंड है। तो माइक्रोपाइलर एंड जो होता है वो इसलिए एंड है क्योंकि इसमें आपका माइक्रोपाइल ओपनिंग है। तो क्वेश्चन ये है आपका नीट का कि ओपनिंग को क्या कहते हैं ओव्यूल की, तो उसे कहते हैं माइक्रोपाइल। इससे ही जो है पॉलिन ट्यूब एंटर करती है। आगे सवाल देखिए, एंजियोस्पर्म के ओव्यूल में जो है दो इंटेगुमेंट है, आउटर इंटेगुमेंट है, इनर इंटेगुमेंट है। अब इस तरह के ओव्यूल को हम कहते हैं बाइटेगमिक ओव्यूल। याद रखिए जिम्नोस्पर्म में यूनिटेगमिक ओव्यूल पाया जाता है, जबकि एंजियोस्पर्म में बाइटेगमिक ओव्यूल पाया जाता है। ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। ये प्रोटेक्टिव लेयर होती है जो कि ओव्यूल को बचा के रखती हैं। अगला सवाल देखिए, न्यूसेलस क्या है? न्यूसेलस एक स्पोरोफिटिक टिश्यू है जिसमें हमारा क्या है, एम्ब्रियो सैक फीमेल गैमेटोफाइट बनता है। ऑलवेज रिमेंबर, न्यूसेलस के जो टिश्यू होते हैं वो डिप्लॉयड होते हैं, ठीक है। इसी के अंदर जो है मेगास्पोरोजेनेसिस होती है और मेगास्पोर मदर सेल से जो है जो फंक्शनल होता है उससे हमारा एम्ब्रियो सैक बनता है, इसलिए एम्ब्रियो सैक जो है वो हमारा हैप्लॉइड होता है, ठीक है। चलाजल एंड जो है वो आपका जस्ट अपोजिट टू माइक्रोपाइल, उसे हम चलाजल एंड कहते हैं, जहां पर कि आपका स्टॉक फ्यूनिकुलस जुड़ा होता है और जिस जगह पर जुड़ा होता है उसको हम कहते हैं हाइलम कहते हैं। Hilum is a scar where जहां पर फ्यूनिकुलस जुड़ा होता है, ठीक है। इस तरह से आप इसके क्वेश्चन को जरा जरा गौर से फिर से दोहरा लें कि इसमें बाइपोलर स्ट्रक्चर है, न्यूसेलस आपका इसमें आपका डिप्लॉइड है और एम्ब्रियो सैक आपका हैप्लॉइड है, ओके। बाइटेगमिक ओव्यूल है और सीधा आपका ओव्यूल है और सबसे ज़्यादा जो है 80% जो है वो आपका एनाट्रोपस ओव्यूल पाया जाता है। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये इस तरह से पॉइंट इसको आपको याद हो जाएंगे, ठीक है। Okay, thank you very much.